दमश्कार आईवी टीवी देख रहे हैं आप और मैं हूँ आपके साथ निशा बढ़नवार बिहार वधान परिसप की पांस सीचों पर चुनाव होने हैं ऐसे में चुनाव को लेकर गया सिक्षक निर्वाचुन शेत्र से वहां पर पेच फस्ता हुआ नजर आ रहा है दरसल क्योंकि NDA के फोल्डर से बीजेपी ने अपना कैंडिडेट वहां से उतारा है लेकिन खबरे ये भी चल रही थी कि एक तरफ जहां पशुपती पारस की पार्टी यानि कि रालोजपा के कैंडिडेट को वहां से उतारने की बात चल रही थी तो वहीं दूसरी ओर ये भी ख पारशा भातीजा के बीच में नाफस कर वहां से अपना कैंडिडेट उता रहा है जिससे कहा जा रहा है कि पशुपती पारस और चिराख पासवान दोरों में कहीं न कहीं अंदर खाने थोड़ी बहुत तो नाराज़की देखी जा रही है ऐसे में कहा जा है तो वहां से यहां पर पशुपती पारस की पार्टी से कांडिडेट नहीं उतारा गया है और बीजपी ने अपने कांडिडेट जीवन कुमार को महां से खड़ा किया है ऐसे में क्या मतलब अंदर खाने क्या चल रहा है देखिए वहां पर एक बात समझना पड़ेगा कि गया जो सिक्ष अधिम दिन में उनके नाम पर मोहर लगी भार्दियंता पार्टी केंद्रिये मंत्री हैं पस्पति कुमार पारस और न्डिये में हैं वह चाहते थे कि प्रफेसर दियन सिंग वहां से चुनाओ उनकी पार्टी से लड़े लेकिन और उसके लिए प्रयास भी उन्होंने किया उसके लिए जेपी नडड़ा भार्दियंता पार्टी के रास्टी अध्यक्ष्य उन्होंने कई राओं की बाचित भी अस्वासन भी दिया गया लेकिन अब देखिए यहां पर उनको नटिकट देकर जीवन कुमार को बनाया गया तो यह इसके अब देखने वाली बात होगी कि जो जीवन कुमार के लिए जब ऑफिसियली कंडेट होगे भार्तियंता पार्टी के तो प्रफेसर दीयन सिंग पर पस्पती कुमार पारस की पार्टी कोई करवाई करती है कि नहीं नंबर दो बात क्या है कि वहां से कृस्प कुमार सिंग भारतियंता पार्टी के वह भी टिकट की मांग कर रहे ते और मजबूत और प्रवल दावेजार थे लेकिन बावदू और के राजपती मिस्र के वह जमाने से वह उनके साथ में रहे तो ऐसे में बहुत उमीद थी कृष्ण कुमार सिंग को टिकट में लेगी भारतियंता पार्टी नहीं नहीं दिया तो वह भी बागी प्रत्यासी के रुपे वह भी वहां से चुनाव लड़ रहे है तो सबाग उन पर कारवाई नहीं करती है तो क्या इसे यह हम कह सकते है कि पश्वपती पारस जो है वह मौन सहमाती दे रहे हैं वह क्योंकि बीजेपी ने उनकी कंडिडेट को नहीं उतारा तो इस वज़ए से वह कहीं न कहीं पीछे से उनका समर्थन करें देखने वाली बात होगी कि पॉस्पती कुमार पारस जो बता के जो लंबे समय से वह उनकी पार्टी में जुड़े हुए हैं प्रोफेसर डियन सिंग वह आज के कंडिडेट वह नहीं है लोचपान पार्टी को भूगतना पड़ेगा और देखे चिलाग पास्वान चाहते थे उमिद्वाल करना लेकि जे भी देखे कि वह नहीं मिल रहे तो उन्होंने पारस की पार्टी को टिकट नहीं मिला उमिद्वार को प्रोफेसर डियन सिंग को तो वह उन्होंने भी बिग्रॉव कर लिया तो फिर वह आचा वहां यह सीट जो है गया सिक्षक वाली सीट यह सीट जदियू की है और लड़ते आ रहे हैं वही इस बार भी बहुत जदियू से लड़ रहे हैं तो ऐसे में चिराग पास्वान देखें 2020 में जो बिहार विरंसभा का चुना हुआ था वही इस्तिती लाने के कवायत में थी अगर जदियू अगर वहां से उमिद्वार देता है तो काव मिद्वार होता है और हर दिन दा पाटी एंगर हमको देखा करना है तो नहीं था डेता एंगर फॉरा की के बोρ्टेट जाएगा लेकिन जब 12 तारीक को बोष्णा की जीवन कुमार को उतार रहा है तो उन्हें भी लगा कि एक जटका जासा लगा और फिर उन्होंने कहा कि हम तो पूरी तैयारी कर चुके थे कि तेरा तारीक को हमारी कांडिडेट के नामंकर होना है लेकिन नहीं किया गया जिस व चिराग पाषवान की पार्टी में कोई नाराजगी ने चिराग पाषवान देखिए स्टेजिव कल मूव था उस तरीके से बरश कि पार्थी ओमीदवार देति है प्रोफेशर डियम शुपर लोगतरा वार्थी तो निस्टी तो में अपना उमीदवार में और आसे कि परफेसर डियन सिंग जो एंडिये फोल्ड में रहते हुए वो लड़ रहा है तो यह सब परशानी का सबब है और यह सिटिंग सीट जल्यू की है तो इसलिए वहां पर देखने वाली बात होगी कि लंबे समय से संजीब स्याम सिंग वहां से में जसीर है तो क्या वहां पर जो सब्सक्राइब के लड़ाई होती है कि महागटबंधन में अभी जो सब्सक्राइब करें बलकि एंडिये फोल्ड में भी देखने को मल रहा है एक तरफ जहां बात करें तो जेडियू और आर जेडी के साथ साथ एक भात्वमाली के कंडिडेट को उतारा गया है लेकिन कॉंग्रिस और बाकी अन्य दलो की प्रत्याशी को नहीं उतारा गया है जिससे अन्य दलो में नाराजगी है तो वहीं एंडिये फोल्ड में भी नाराजगी देखने को मिल रही है हलाकि बीजेपी ने मास्टर स्ट्रोक खेलते हुए चाचा भतीजा की पेच में ना फस्कर अपना कैंडिडेट महां से उता रहा है अस खबर में इतना ही बाकी के तमाम खबरों के लिए बने रहा है आई वी टीवी के साथ धन्यवाद आशरवाद इजी कॉन ग्रूप भरोसी का दूसरा नाम हम सिर्फ घर नहीं खुशिया भी बनाते हैं आशरवाद रोस वैली जिसमें हैं प्रीमियम फ्लैट्स विट आल मॉडर्न अमैनिटीज पटना में लेना चाहते हैं अपने सपनों का आशियाना तो कीजिए हमारे नंब परोपर संपर